सुनकते हैं तीन नमबर नीचे दी हुई दो अविधर्णाओं पर विचार के लिए पहला देखिए कहा रहा है कि दो भिन बिंदू A और B दिये रहने पर एक तीसरा बिंदू C ऐसा बिद्धमान है जो A और B के बीच इस्थित होता है और दूसरा है यदि यहां कम से कम ऐसे तीन बिंदू विद्धमान है कि वे एक रेखा परिष्तित नहीं हैं क्या इन अविधर्णाओं में से कोई और परिभासित सब्द है क्या यह अविधर्णाय आभिरोधी हैं क्या यह यूकलीड के विधर्णा से प्राप्त होता होती है अस्पस्ट के लिए तो हम लोग दे यहां पर लिख सकते हैं कि जो हमारी अभिधार्णा है अभिधार्णा एक जो हो रही है अभिधार्णा एक में ए और बी के बीच पूर्णता या पूर्णता परिभासित नहीं है तहां न ए और बी के बीच यह जो लिखा हुआ है यह पूरी तरह से परिभासित कहा है कुछ परिभासित ही नहीं है यानि ए और बी के बीच में कैसा सम्मद्ध है ऐसा कुछ परिभासित नहीं है इसलिए लिख सकते हैं कि यह अभिधार्णा अभिधार्णा यह अभिधार्णा आविरोधी है लेकिन ये युकिलीड की अभिधार नाओ अभिधार नाओ युकिलीड की अभिधार नाओ से प्रात नहीं होती है जो उसे प्रात नहीं होती है यहां लिख सकते हैं कि यह निमनलिखित आभी ग्रेजितों पर आधारित है कौन कौन से कैसे अभिधी ग्रेजित पर आधारित है और मों लिख सकते हैं इसको पहले वाले को इस तरह से बनाकर माना A, B, A रेखा खंड है रेखा खंड है ठीक है? A, B क्या है आपका? एक रेखा खंड है यानि A और B उस पे इस्तित होगा ना उस रेखा खंड पे यहाँ पर ऐसा कुछ सम्मदन नहीं दर्शारा है मैं यहाँ पर उसी को सही करके लिख रहा हूँ A, B, एक रेखा खंड है और फिर लिख सकते हैं कि A और B के बीच अनंत या फिर असंख ऐसे भी लिख सकते हैं अनंत अनंत बिंदू बिधमान है बिधमान है इन में से इन में से किसी भी बिंदू C को किसी भी बिंदू C को उसके बीच एक बिंदू C है न किसी भी बिंदू C को चुनने पर वह A और बी के बीच इस्थित है बीच इस्थित है ऐसे हम लोग यहां लिख सकते हैं अचा सेकेंड बाइब